Hello friends, welcome to my YouTube channel think technically Era. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप पीपीएससी की जो प्रिंसिपल की ऑनलाइन पोस्टें निकली हैं उसके लिए कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है that one is P P S C dot G O V dot in. इसका अगर आप डायरेक्टली गूगल पर सर्च करेंगे तो ब्राउज़र में ओपन करने में प्रॉब्लम होगी, तो आप डायरेक्टली एड्रेस बार में जाकर इनकी वेबसाइट ओपन कर दीजिए W W W dot P P S C dot G O V dot in. इसका फिलहाल लिंक है जो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वेबसाइट का, डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। सो देखिए यहाँ पर नीचे आप जाएंगे तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का ब्लॉक बना है, इस पर आप लिंक नीचे जो बनाए हैं अप्लाई फॉर the post पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने पर यहाँ पर आपको डिफरेंट पोस्टें मिलेगी। फिलहाल ये जो तीन पोस्टें हैं, head master mistress, block primary education officer और फंक्शनल मैनेजर, इसकी वीडियोस मैं पहले से अपलोड कर चुका हूँ, वो आप देख सकते हैं कि ये फॉर्म कैसे अप्लाई करने हैं और इनमें एक्सपीरियंस वगैरह कौन कौन सी चीज़ें कंपलसरी है, वो आप वीडियोस को देख सकते हैं। तो फिलहाल आज की वीडियो हम अप्लाई करेंगे प्रिंसिपल के लिए। तो आप यहाँ पर क्लिक करिए अप्लाई व्यू पे। जब आप अप्लाई व्यू पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट यहाँ पर डिटेल्स आप रीड कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। फिलहाल हमें अप्लाई ऑनलाइन करना है तो नीचे अप्लाई ऑनलाइन में चले जाइए। क्लिक करेंगे, इनका यहाँ जो फॉर्म ओपन होगा जिसको हमने फिल करना है, ये आप देख सकते हैं फॉर्म। तो सबसे पहले यहाँ पर आप पोस्ट सेलेक्ट करेंगे जो यहाँ पर कर ली, कैंडिडेट का नाम यहाँ लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर उसके फादर का नाम फिल करेंगे, उसके बाद मदर का नाम, स्पेलिंग वगैरह थोड़े सही रखिएगा, कैपिटल में लिखिएगा स्मॉल में लिखिएगा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट ये है कि आपकी डिटेल एक्यूरेट होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसके अकॉर्डिंग चूज़ करिए। आपका डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग जितनी आपकी एज बनती है वो ऑटोमेटिक आ जाएगी। जेंडर सेलेक्ट करेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट मेल होगा, अगर आप फीमेल है उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिए। आपका मैरिटल स्टेटस वो आप करेंगे, आपकी ईमेल आईडी वो आप यहाँ चूज़ करिए, जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो आप यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं ईमेल आईडी स्मॉल में लिखिए कैपिटल में लिखिए मैटर नहीं करता, लेकिन आपके स्पेलिंग सही होने चाहिए। एड्रेस आपका लिख दीजिए। सो मैंने यहाँ जो भी आपका एड्रेस है वो आप लिखेंगे। फ़िलहाल ये जो डमी फॉर्म फिल कर रहा हूँ आपको पहले से बता दूँ मैं। सो यहाँ पर आपकी सिटी, सिटी तो फ़िलहाल चलिए वही आएगी। डिस्ट्रिक्ट आपकी जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है वो फिल करेंगे। यहाँ पर आपकी स्टेट और यहाँ पर आपका पिन कोड स्टेट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपका फ़ोन नंबर आएगा। तो यहाँ पर अगर आपका मेलिंग एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आप चेक बॉक्स पर क्लिक कर दीजिए, तो आपका जो ऊपर वाला एड्रेस है नीचे कॉपी हो जाएगा। अगर आपकी कोई मिस्टेक है एड्रेस में, यहाँ से पहले अनटिक करिए, फिर एड्रेस को करेक्ट करिए और फिर यहाँ से आप कर देंगे this one, तो आपका एड्रेस ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ से अपनी कैटेगरी चूज़ करेंगे। कैटेगरी के अकॉर्डिंग डिफरेंट डिफरेंट फ़ीस है तो वो आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ जो एज रिलैक्सेशन वाला ब्लॉक है जिनमें स्टार्स नहीं दिए वो कंपलसरी नहीं है, आप उनको ब्लैंक भी छोड़ दें, कोई इशू नहीं है। ये देखिए यहाँ पर स्टार है, ये फिल करना पड़ेगा, स्टार है फिल करना पड़ेगा, लेकिन कैटेगरी ऑफ एज रिलैक्सेशन सामने कोई स्टार नहीं है, इसको ब्लैंक भी छोड़ दें चलेगा। तो यहाँ पर आप किसी डिसेबिलिटी से अपने पीड़ित हैं तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। एक सर्विसमैन अगर आप हैं उसके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी टेंथ की डिटेल आएगी, कौन से बोर्ड से आपने पास किया, कौन से ईयर में पास किया और आपकी परसेंटेज। यहाँ पर आपको यहाँ क्वालिफिकेशन देनी होगी अपनी ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन आपने किस में की उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट किया। तो यहाँ पर आपका कौन सी ईयर में आपने पास की ग्रेजुएशन, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ हम लिखेंगे। आपका कौन से बोर्ड से की उसके अकॉर्डिंग बोर्ड चूज़ किया, कितने परसेंट आपके मार्क्स आए वो चूज़ किया और यहाँ पर हमने ऐड कर दिया। ग्रेजुएशन का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, यहाँ पर कुछ गलती होगी, यस। यहाँ पर उसने पूछा था मार्क्स, तो 65% आए थे, तो इसको हम यहाँ से ऐड कर देंगे, तो फिलहाल हो गया। Now second करेंगे यहाँ से अब पोस्ट ग्रेजुएशन, उसके बाद यहाँ से हम चूज़ करेंगे पोस्ट ग्रेजुएशन की फील्ड, कौन सी फील्ड में आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की है, मास्टर्स इन आर्ट्स, साइंस, जो भी आपका इनमें से स्ट्रीम है उसको चूज़ करिए। मैं साइंस का हूँ। तो कौन से ईयर में आपने पास आउट किया, तो ये किया था 2014 में। कहाँ से किया, PUCHD से। आ, कितने परसेंट थे, 70% थे। इसमें एक्सपीरियंस भी है तो यस पे क्लिक करेंगे और सामने जो ब्लॉक है उस पर आप एक्सपीरियंस फिल कर देंगे। कम से कम थ्री इयर्स तो आपको होना चाहिए ना, ज़्यादा हो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम आपका थ्री इयर्स होना चाहिए। तो जो भी आपकी डिटेल है यहाँ पर ऐड हो जाएगी। अगर बाई चांस आपसे गलती हो जाए तो आप क्या करेंगे, यहाँ से वो डिटेल डिलीट करेंगे और फिर से डिटेल फिल करेंगे। ज़रूरी नहीं कि पहले आपने ग्रेजुएशन का फिल अपनी डिटेल डिलीट करनी है, अगर आपकी जो भी गलत हो गई हो उसको डिलीट करिए तो फिर से फिल करिए तो आपका चलेगा। पंजाबी पास कंपलसरी है तो यस रखिए, सिख माइग्रेंट है यस नो करिए, अगर आप गवर्नमेंट सर्विस से हैं यस नो करिए। डिटेल्स वगैरह क्रिमिनल केस वगैरह तो नहीं आप पर कोई चल रहा है, डिटेल्स फिलहाल फिल करिए, बाय डिफॉल्ट डिटेल रहने दीजिए। हाँ, अगर आपके पास कोई केस वगैरह चल रहा है, कोई क्रिमिनल केस, या आप कोई गवर्नमेंट सर्विस करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। सो फोटो अटैच करिए, चूज़ फाइल पर जाइए, जो भी आपकी फ़ोटो है यहाँ पर चूज़ करिए, अपलोड पर क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट सिग्नेचर ऐसे ही आप चूज़ करेंगे और इनका एक साइज़ होता है, साइज़ कैसे कन्वर्ट करना है इसका मैंने वीडियो पहले से अपलोड किया है, you can see that video for more proper details. तो यहाँ पर जो इनका मोड है पेमेंट का ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है। तो यहाँ पर आप लॉगिन पासवर्ड क्रिएट करेंगे। लॉगिन पासवर्ड जो आप क्रिएट करेंगे उसको याद रखिएगा, इसमें आपके स्पेशल सिंबल्स होंगे, कैपिटल करेक्टर्स होंगे और उसके बाद आपका नंबर्स भी होंगे, तो थोड़ा पासवर्ड ठीक से फिल करिएगा। तो मैंने पासवर्ड फिल किया। डिटेल एक बार वेरीफाई कर लीजिए प्रॉपरली, क्यों? बिकॉज इसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है और करेक्शन के रिलेटेड इन्होंने अभी कुछ दिया नहीं है। प्रॉपरली चेक कर लीजिए, कैफ़े वगैरह में भी करते हैं, प्रॉपरली चेक करिए, then after that final submit करिए और ओके कर दीजिए। अगर फॉर्म में कोई आपका ब्लॉक खाली रह गया तो एरर मैसेज आ जाएगा। फिलहाल कोई ब्लॉक खाली नहीं है, सारा जो हमारा फॉर्म है फिल्ड हो गया। और जो हमारा यहाँ से आप देखिए डिटेल शो कर रहा है, अदरवाइज़ आपके फ़ोन नंबर पे और ईमेल आईडी पे आपकी डिटेल चली गई है। प्रिंट चलान पर जाइए, प्रिंट चलान पर जाकर आपका चलान आएगा, इसको कंट्रोल पी कर लीजिए, सेव कर लीजिए यहाँ से, और बाकी इसको आप फिल करके ब्रांच में डिपॉजिट करवाइए। यहाँ ब्रांच फ़िलहाल कौन सी है देखते हैं, ब्रांच आप उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं कौन सी ब्रांच में आपने पे करना है। तो यहाँ पर स्टेट बैंक की ब्रांच है, ये देख सकते हैं, state branch at Son, account name Son. यहाँ पर फ़िलहाल रुकिए, ये तो इसमें जा रहा है। फ़िलहाल ब्रांच यहाँ कोई नहीं दी हुई जिसमें आपने कराना है, तो आप मे बी किसी भी उसमें करा सकते हैं। यहाँ जिस उन्होंने अपना दिया है कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पर आप देख सकते हैं। कोई आपकी क्यूरी वगैरह हो तो आप यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर्स दिए हैं, जो कि मेरे ख्याल से ये बहुत कम उठाते हैं। बाकी ट्राई करिए, उठा भी लेते हैं बिकॉज ये पीपीएससी डिपार्टमेंट अच्छा है, उठा लेते हैं। लेकिन मैंने सेम फॉर्म फिल किए थे आ, मास्टर कैडर के, उसके तो फ़ोन ही नहीं उठाते। फिलहाल डिपार्टमेंट अच्छा है पीपीएससी का, तो मैं भी उठा ले। तो बाकी आप ट्राई करते रहिए। तो इसलिए आपको कहता हूँ मैं, गलती मत करिए, नहीं पता लगता प्रॉपरली पूछिए, नेट पर सो मैंने आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। बाकी नोटिफिकेशन जो है प्रॉपरली रीड करिए, प्रेस नोट को प्रॉपरली रीड करिए। नहीं पता लगता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि कैसे फिल करना है। अगर फिर भी नहीं फिल हो रहा तो यू कैन व्हाट्सअप मी और आपको मैं बता दूंगा जी फॉर्म कैसे फिल करेंगे। मैं खुद भी फिल कर सकता हूं आपका फॉर्म, बस आपको अपनी डिटेल देनी है। बाकी जो प्रोसीजर होगा आपको व्हाट्सअप पे या कमेंट बॉक्स में आपको सारा बता दूंगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, और वीडियो को अगर आप देखते हैं कोई भी आपको कमी वगैरह लगती है वो भी आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। So thank you friends watching this video and for your valuable time.